इसके तैयारी में सबसे ज़्यादा मेन मायने ये होता है कि आपका डायरेक्शन कैसा है और उसके साथ ही साथ आपकी Strategy कैसी है। दो चीज़ों पे काम करना होता है। तो हाँ, एन सी ई आर टी एक बैकबोन है सिविल सर्विसेज के लिए, और वो न सिर्फ आपको एक शब्द चयन का सबसे ज़्यादा इनपुट देता है, उसके साथ ही साथ आपकी जो आइडियोलॉजी है उसको ब्रॉड करता है। जो भी टॉपर्स होते हैं मे बी UPSC के, मैं उन्हीं को ज़्यादा फॉलो करता था, तो उनकी कॉपियों को देखता था कि उनके लिखने की Strategy क्या है। ये नहीं बनाया कि रोज़ मुझे चौदह घंटा पढ़ना है, पंद्रह घंटा पढ़ना है, बस मेरा रोज़ का टारगेट रहता था, उसको मुझे अचीव करना होता था। तो जब अचीव हो जाए तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आगे काम करता था। तो अपनी Strategy बनाओ कि मेरा एक साल का एग्जाम है, दो साल का एग्जाम है, कब देना है मुझे, इतने दिन में मुझे ये चीज़ें कवर कर लेना है।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हमारे साथ प्रशांत सर हैं, जिनका BPSC में वीडियो के पोस्ट पर सिलेक्शन हुआ है, जो कि अभी BPSC का रिजल्ट अभी कुछ टाइम पहले ही आया था, तो उसी में जो है वीडियो के पोस्ट पर सिलेक्शन हुआ है। तो सर से हम जानेंगे किस तरीके की रणनीति रही, क्या Strategy फॉलो करते थे कि उनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। तो बहुत सारी बातें हम करेंगे, साथ साथ पढ़ाई किस तरीके से करते हैं, सब कुछ आज के इस वीडियो में जानेंगे। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारे वीडियो के रेगुलर अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलते रहे। सर सबसे पहले तो आपको हमारे और हमारे व्यूअर्स की तरफ से बहुत बहुत बधाई सर।
सबको, आपको भी और आपके व्यूअर को भी धन्यवाद मेरे तरफ से।
जी सर। सर अपना नाम और थोड़ा अपने एजुकेशन के बारे में बताइए कि अभी आपने कहाँ तक पढ़ाई की है सर?
आ, मेरा नाम Prashant Kumar Singh है और फिलहाल में मेरा BPSC का रिजल्ट आया है, तो उसमें मेरा वीडियो पोस्ट पे चयन हुआ है और ओवरऑल बिहार में मेरी रैंकिंग 223 है।
जी सर। दो सौ तेईस।
तेईस है।
सर आपने जैसे पढ़ाई के बारे में थोड़ा बताइए कि जैसे पढ़ाई वगैरह आपने कहाँ तक अभी की है?
हाँ, मेरा प्राइमरी जो एजुकेशन रहा हुआ है, तो मैं मूलतः बिहार से हूँ, सासाराम से, तो वहीं के प्राथमिक स्कूल से ही हुआ है। और उसके बाद मैं हायर के लिए बीए हमारा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से हुआ है और ये मैं पीजी भी किया हूँ इतिहास विषय से, वो नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय प्रयागराज से हुआ है। उसके साथ ही साथ मैं इतिहास विषय से यूजीसी नेट भी क्वालिफाई हूँ। और ये मेरा एजुकेशन जो भी था एकेडमिक, वो मेरा 2020 में कंप्लीट हुआ और ये 2020 में एग्ज़ाम मैं इसमें दिया हूँ, तो इसमें है।
आ, सर उसके बाद जैसे कि हम जाना चाहेंगे, क्योंकि आ, कहीं ना कहीं जो तैयारी करते हैं एस्पिरेंट, यूपीएससी हो गया या फिर पीसीएस का हो गया, तो मतलब सबके मन में कहीं ना कहीं अपना अलग एक Strategy होती है, हाँ कब से स्टार्ट किया, तो आपके मन में क्या कब ख्याल आया कि हाँ चलो हमें जो है सिविल सर्विसेज की तरफ जाना चाहिए, इसकी प्रिपरेशन करना चाहिए?
हाँ, ये ज़रूरी है। आ, सबसे पहले तो मेरा जब इंटर का रिज़ल्ट आया था तो उस समय मैं स्कूल में सेकंड टॉपर था, तो मुझे डीएम के माध्यम से मेडल मिला था और प्रशस्ति पत्र मिला था। तो उस समय से ही दिमाग में था कि इधर जाना है, बट इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा मेरे बड़े भाई आशुतोष सिंह नाम है उनका, तो उनका सबसे ज़्यादा योगदान रहा, उन्होंने मुझे इसके लिए प्रेरित किया। तो मैं ग्रेजुएशन के टाइम से ही धीरे धीरे इस क्षेत्र में लग गया था।
तो कहीं आपने तैयारी के दौरान कोचिंग्स वगैरह ली थी या फिर खुद से ही तैयारी कर रहे थे आप?
हाँ, प्रारंभिक में मैं K D Singh I S academy जो यही इलाहाबाद में ही पढ़ाते हैं, तो उनके माध्यम से ही मैं बेसिक चीज़ों को जो भी थी और मेरा ऑप्शनल जो हिस्ट्री था तो उनके यहाँ से मैं पढ़ा था और उसके बाद मैं सेल्फ स्टडी किया था।
सेल्फ स्टडी की थी। मीडियम सर कौन सर आपका?
मेरा मीडियम हिंदी था।
Hindi medium. BPSC के लिए आपका इस बार आ, कौन सा अटेम्प्ट था सर?
हाँ, BPSC में मैं ऐसे ओवरऑल एकेडमी के बाद से मेरा तीसरा अटेम्प्ट था।
तीसरा अटेम्प्ट था BPSC के लिए।
हाँ जी।
उसके बाद हम सर जाना चाहेंगे आपके तैयारी के बारे में, क्योंकि जब कहीं ना कहीं स्टूडेंट तैयारी करता है तो उसके मन में बहुत सारा ख्याल आता रहता है। तो आपने अपने तैयारी के बारे में थोड़ा बताइए prelims के रणनीति को लेकर कि क्या Strategy आप फॉलो करते थे prelims को लेकर।
हाँ, इसके तैयारी में सबसे ज़्यादा मेन मायने ये होता है कि आपका डायरेक्शन कैसा है और उसके साथ ही साथ आपकी Strategy कैसी है। दो चीज़ों पे काम करना होता है। तो डायरेक्शन के लिए मेरे जो सीनियर्स थे या मेरे जो टीचर थे उनके माध्यम से मैंने इसको किया था और Strategy तीनों के लिए मैं अलग अलग ना बताकर prelims और mains दोनों को मैंने एक साथ ही कवर किया था और BPSC में बहुत हद तक मतलब दोनों को कवर करने पे एक साथ हो जाता है। और मेरा हिस्ट्री भी रहा है और BPSC में सबसे ज़्यादा हिस्ट्री से क्वेश्चन आते हैं और साइंस बैकग्राउंड मेरा सही था और साइंस से भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये दोनों मेरा सही था। तो उसके लिए ज़्यादा मेहनत मुझे BPSC के लिए, पीटी के लिए उतना नहीं करना पड़ा।
सर जैसे कि आपका जो prelims का होता है, prelims का एग्जाम होता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर जो बच्चे फेल हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर चाहे करंट अफेयर को लेकर बात करें या फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो करंट अफेयर का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो आपने मतलब करंट अफेयर को कैसे चीज़ें कवर अप की थी?
हाँ, BPSC के प्री में अनश्योर बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं क्योंकि उसके क्वेश्चन का कुछ आइडिया नहीं रहता है, फैक्चुअल ज़्यादा रहता है। और करेंट का तो बहुत अच्छा खासा स्कोप रहता है, thirty to thirty five question आते हैं तो, और वो भी फैक्चुअल लेवल के होते हैं। और थोड़ा सा चैलेंजिंग आता है कि जो व्यक्ति उसके साथ ही साथ UPSC की भी तैयारी कर रहा हो या अदर एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, तो बिहार ओरिएंटेड वहाँ की जो भी बुकें होंगी तो ज़्यादा आइडिया नहीं, बट मैं क्रॉनिकल लेता था और उसके बाद ही जब एग्जाम आता था तो घटना चक्र, घटनासार और आर्थिकी, ये तीन बुकें ओनली फॉर BPSC के लिए मैं पढ़ता था, तो मेरा करंट कवर हो जाता था।
और उसके बाद पेपर वगैरह कोई फॉलो करते थे कि नहीं?
हाँ, जनसत्ता का मैं दैनिक रोज़ उसका पढ़ता हूँ।
उसके बाद सर हम एन की तरफ चलेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं एन जब आप तैयारी करें चाहे पीसीएस की या फिर यूपीएससी की, तो कहीं ना कहीं बेसिक आप एन से कवर करें, तो क्या एन वगैरह आपने पढ़ी थी?
हाँ, एनसीईआरटी एक बैकबोन है सिविल सर्विसेज के लिए और वो न सिर्फ आपको एक शब्द चयन का सबसे ज़्यादा इनपुट देता है, उसके साथ ही साथ आपकी जो आइडियोलॉजी है उसको ब्रॉड करता है। तो एनसीईआरटी की सबसे ज़्यादा भूमिका रहती है। तो मैं ग्रेजुएशन के टाइम से ही धीरे धीरे एनसीईआरटी को ख़त्म करना स्टार्ट कर दिया था। तो मैंने एनसीईआरटी की एक रीडिंग उसी समय कर ली थी। उसके बाद mains में हमको सबसे ज़्यादा बेनिफिट हुआ, चाहे इलेवेंथ क्लास की पॉलिटी की एनसीईआरटी रही हो या फिर अदरवाइज़।
तो जैसे एनसीईआरटी में बहुत सारी एनसीईआरटी हो, जैसे सिक्स से कुछ लोग सजेस्ट करते हैं सिक्स से आप ट्वेल्थ तक पढ़िए, और कुछ लोग बोलते हैं नाइन से आप पढ़िए, तो मतलब आपको क्या लगता है कहाँ से जो है चीज़ें आती हैं, क्वेश्चंस वगैरह कहाँ से लगभग अच्छे से पूछे जाते हैं?
क्वेश्चन कोई बेसिकली अगर पीटी की बात करें BPSC में तो डायरेक्टली वैसे नहीं आता, बट आप नाइन टू ट्वेल्व पढ़ें तो एक लेवल सही रहता है, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। तो सिक्स से पढ़ने का ज़्यादा मतलब उसका नहीं है औचित्य, क्योंकि नाइन्थ के बाद आपको शब्दों का बढ़िया तरीके से इस्तेमाल उसमें होने लगता है, तो चीज़ें सही रहती है। तो मुझे अगर सजेस्ट करना होगा तो नाइन टू ट्वेल्व का ही बेटर रहेगा।
उसके बाद इसमें भी बहुत सारी अलग अलग सब्जेक्ट्स की होती हैं, तो क्या मतलब सारे सब्जेक्ट्स ही पढ़ना चाहिए या फिर कुछ उसमें से इम्पोर्टेंट होते हैं कुछ सब्जेक्ट?
उसमें प्राइमरी हमारा सबसे ये रहना चाहिए कि mains का मेरा जो जो सिलेबस कोरिलेट कर रहा है उससे, तो उसको जैसे हमारा ज्योग्राफी का हो गया तो इलेवन ट्वेल्व का वो हो गया, हिस्ट्री का हो गया, पॉलिटी का हो गया और इकोनॉमी का हो गया, तो चार ये तो मेन बेस्ट है। उसके अलावा आप जो भी पढ़ना हो तो पढ़ सकते।
उसके बाद सर हम mains की तरफ चलेंगे, क्योंकि mains में कहीं ना कहीं, क्योंकि जब लगातार एग्जाम्स होते हैं, mains के पेपर लिखने पड़ते हैं, तो जब तक आपके पास सही रणनीति नहीं होती, सही Strategy नहीं होती, तब तक शायद आप उसको नहीं कर सकते हैं। तो आपने क्या mains के लिए क्या Strategy अपनाई थी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह करने के लिए?
हाँ, mains में भी सबसे मेन समस्या ये होती है कि ये जानना कि क्वेश्चन आगे पूछा क्या जा सकता है, कैसे हो सकता है। उसके लिए प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन होते हैं उससे हम ये पता कर सकते हैं कि माइंड सेटअप क्या है बोर्ड का, ट्रेंड क्या चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग फिर हम कोई ऐसा क्वेश्चन, संभावित क्वेश्चन खुद से तैयार करते हैं या टेस्ट सीरीज के माध्यम से तैयार करते हैं और उसके बाद हम सतत प्रयास करते हैं। और जो भी टॉपर्स होते हैं, मैं भी UPSC के, मैं उन्हीं को ज़्यादा फॉलो करता था, तो उनकी कॉपियों को देखता था कि उनके लिखने की Strategy क्या है, उसी की फिर प्रैक्टिस अपने से करना है और टाइम बद तरीके से, जैसे तीन घंटे वहाँ पेपर होना है तो कमरे पे तीन घंटे बैठ के लगातार रोज़ अपना टाइम फिक्स कर लो, उतने टाइम में लिखना है और फिर लिखने के बाद आंसर को खुद से मिलाओ। और उसमें दो तीन चीज़ों का और ध्यान देना पड़ता है कि आपका आंसर जो है मतलब कनेक्टिविटी बनी रहे और उसमें थोड़ा बहुत जो BPSC में खास करके भी है कि कोई आप इनोवेटिव होते रहे, बस ये नहीं कि मतलब तथाकथित जो अभी तक चलती आ रही है चलते जाए, तो उसमें इनोवेटिव होना ज़रूरी होता है नंबर लेने के लिए। तो वो चीज़ों को अगर ध्यान दिया जाए तो बेटर काम कर सकता है।
तो क्या आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह करने के लिए आपने, जैसे बहुत सारे कोचिंग्स के आते हैं आंसर राइटिंग करने के लिए, तो क्या आपने वो सारी चीज़ें फॉलो की थी या फिर कहीं से गाइडेंस लिया था?
आ, नहीं, बेसिकली मैं यूपी पीसीएस का भी देता हूँ, अभी मैं उसका interview दिया हूँ और लास्ट रिजल्ट आना बाकी है। तो मैं बेसिकली यूपी पीसीएस पे ही ज़्यादा फोकस था, तो BPSC के लिए अदरवाइज किसी कोचिंग का मैंने साथ नहीं लिया, बस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखे और खुद से एनालिसिस करके कि इसका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो सकता है, तो एक पचास पचास क्वेश्चन का आ, सारे पेपर का मैंने सेट बना लिया था, उसी का प्रैक्टिस किया था।
उसके बाद सर हम बात करें जैसे पीसीएस की बुक्स वगैरह जो mains में काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, तो वो आप अगर हमारे व्यूअर्स को बता पाएँ।
हाँ, बुक के सिलेक्शन का भी सबसे ज़्यादा योगदान रहता है। तो सबसे पहले मैं अपना बुक जीएस में, जैसे आप BPSC की बात कर रहे हो तो BPSC में मोस्टली जो फर्स्ट पेपर होता है तो समग्र बिहार की एक बुक आती है, तो उसमें दो चीज़ें कवर हो जाता है। एक तो वहाँ के बिहार की जो भी कल्चरल चीज़ें आएंगी या बिहार की जो भी हिस्ट्री से रिलेटेड ट्रेडिशनल आएगी, तो समग्र बिहार की बुक आती है, उससे हो जाएगा। दूसरा उसका स्टेट आता है, तो स्टेट के लिए आप तो उसकी प्रैक्टिस करो कोई भी बुक लेकर। और तीसरा करंट इशू का जो भी आता है तो उसके लिए आप, मैं क्रॉनिकल को करता था तो उसे भी सफिशिएंट है, और अदरवाइज आप न्यूज़ और यूट्यूब का सहारा ले सकते हो, उससे कर सकते हो। और जो सेकेंड पेपर वहाँ का होता है पॉलिटी, तो लक्ष्मीकांत तो रामबाण है, तो सबको पता है। हाँ, तो उसको करो। और फिर जो इकोनॉमी है तो इकोनॉमी की अदर अदर बुकें आती हैं, बहुत से चैनल वाले भी देते हैं, बट मेरा इकोनॉमी ग्रेजुएशन में रहा था तो उस समय ही मेरा इकोनॉमी कवर हो गया था, तो हमको बेसिकली अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अदरवाइज आप मिश्रा एंड पुरी की बुक आती है तो उसको आप देख सकते हो, भारतीय अर्थव्यवस्था की। और तीसरा जो वहाँ का साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आता है, तो वो चीज़ें आप अगर योजना पढ़ते हो डेली बेसिस पे तो उससे आपको जो जो नए नए इनोवेशन होते रहते हैं तो उसमें वो चीज़ें आती रहती है, और जो भी एप्लीकेशन है टेक्नोलॉजी का तो वो सारी चीज़ें दिए रहती है, तो उसका प्रैक्टिस करके उसको बेटर किया जा सकता है।
जी सर। सर हम जानना चाहें, क्योंकि जो आप अभी बता रहे थे कि वहाँ का जो पार्ट होता है, जैसे bihar pcs का हो गया, तो अलग से चीज़ें वहाँ की पूछी जाती हैं, तो prelims में उसकी कोई बुक वगैरह आपने अलग से फॉलो की थी?
हाँ, prelims में भी बिहार स्पेशल से करके, क्योंकि वहाँ का जो स्टैटिक पोर्शन है उसको और करंट इशू वाले दोनों पोर्शन है, तो दोनों मिला के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और तीस क्वेश्चन से कम नहीं रहते हैं, तो ज़्यादा मायने करते हैं। तो उसके लिए हम बिहार के लिए इम्तियाज़ अहमद की हिस्ट्री की, क्योंकि हिस्ट्री का क्वेश्चन ज़्यादा आता है, तो ऑब्जेक्टिव एक बुक आती है तो उसको मैंने प्रीफर किया था, और क्राउन की एक बुक आती है उससे बेसिकली ज्योग्राफी के लिए वो, और फिर उसके बाद इकोनॉमी सर्वे जो बिहार की होती है उसका, और उसके साथ ही जो करंट इशू होते हैं, तो आप अदरवाइज जो बुक लेते हो डेली करंट इशू के पढ़ते हो, क्रॉनिकल में आ जाता है या फिर घटनासार उस समय लेते हो तो वो आ जाता है, तो कवर फिर हो जाता है।
जी सर। सर जैसे कि आप अभी बता रहे थे कि आप यू पी सी एस की यानी कि जो UPPSC है और BPSC की भी आप वहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, तो आपको क्या लगता है दोनों में क्या सिमिलरिटी, मतलब दोनों अलग अलग हैं या फिर लगभग सिलेबस सेम ही है?
आ, नहीं, सबसे पहले अगर दोनों की अलग अलग की बात करें देखो तो दोनों की माइंड सेटअप अलग अलग है। वहाँ के बोर्ड के लोग कुछ और बैठे हैं, यहाँ पे बोर्ड के लोग कुछ और बैठे हैं, तो दोनों की माइंड सेटअप अलग है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ की सिलेबस भी अलग है। यहाँ का टोटल सिलेबस यूपीएससी से मैच करता है, वहाँ का सिलेबस अभी भी मतलब वो पुराने वाले हैं, वो चलते हैं, तो दोनों में बहुत अंतर है।
पुराने।
यहाँ पे mains में टोटल आपको चार जी के पेपर होते हैं और यहाँ पे हिंदी और एसे दोनों में भी नंबर मिलते हैं। वहाँ पे हिंदी एसे सिर्फ क्वालिफाई होता है और जी के दो पेपर होते हैं। क्वेश्चन के स्तर पे बात करें तो यहाँ पे लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय दोनों तरह के क्वेश्चन होते हैं और 20-20 क्वेश्चन होते हैं, और वहाँ पे जबकि आठ क्वेश्चन जीएस में लिखना होता है और वहाँ पे आपको ज़्यादा स्पेस मिलता है लिखने के लिए, और यहाँ पे क्या होता है कि स्पेस कम मिलता है, टाइम बाउंडिंग में आपको उतना लिखना पड़ता है। तो दोनों में बहुत सारे चैलेंजेस हैं और दोनों को एक साथ लेके चलना थोड़ा सा मुश्किल रहता है।
जी सर। और उसके बाद सर जैसे प्री mains हो गया तो interview के लिए हम थोड़ा जानना चाहें क्योंकि बहुत सारे लोग interview को लेकर कंफ्यूज रहते हैं, तो क्या interview के लिए आपने कहीं अलग से तैयारी वगैरह की थी या फिर मतलब खुद ही से पढ़ते पढ़ते सारी चीज़ें?
हाँ, interview का जहाँ तक बात है तो interview में दो तीन चीज़ें मेन होती है। एक तो आपका थोड़ा बहुत नॉलेज हो, और उसके बाद आपकी पर्सनालिटी कैसे हो और आपका कॉन्फिडेंस कैसे हो। तो मेरा दरअसल ये पहला था, तो इसके लिए मुझे मॉक टेस्ट देना पड़ा था, तो मैं इसके लिए मॉक टेस्ट दिया था, और लेकिन वो फिर धीरे धीरे उसको मैं सुधार लिया। तो मेन चीज़ वही है कि मतलब शुरू से ही जब आप पढ़ते जा रहे हो तो उसी समय से जो पहले के टॉपर्स रहे हैं उनका interview आप एक बार देख लो, और फिर उसके बाद मॉक एक आध अगर दे लो तो थोड़ा सा वो एंजाइटी रहती है ना, वो बस ख़त्म हो जाती है, तो कर सकते हैं।
तो जैसे कि आप यू BPSC का भी interview देकर आए हैं, उसके बाद पीसीएस का यहाँ का यूपीएससी का भी दिए, तो क्या आपका दोनों बोर्ड मेंबर वहाँ के और यहाँ के मतलब कुछ सेम ही तरीके से थे फिर अलग अलग क्वेश्चंस वगैरह कर रहे थे?
नहीं, अ, जैसे बताया कि वहाँ के बोर्ड मेंबर के माइंड सेटअप अलग है, यहाँ के अलग है। तो वहाँ पे मेरा थोड़ा सा कुछ ज़्यादा फैक्चुअल हो गया था बिहार में, तो वहाँ पे फैक्चुअल था interview, बट यहाँ पे टोटल एनालिटिकल था। तो यहाँ के बोर्ड मेंबर की मेंटेलिटी अलग थी, अलग चीज़ों को देखना था, तो यहाँ पर अलग था। बट मज़ा दोनों जगह आया interview देकर, और दोनों बोर्ड के मेंबर भी मतलब हमारे फेवर में थे, हमारे पक्ष में थे, हमारे साथ मतलब कोऑपरेट कर रहे थे, तो ये अच्छा था दोनों जगह।
उसके बाद सर हम जाना चाहेंगे क्योंकि बहुत जब आप तैयारी करते हैं, इतनी बड़ी तैयारी होती है, इतनी बड़ी जर्नी होती है, तो कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव, मोटिवेशन, डीमोटिवेशन आता रहता है। तो आपने उस चीज़ को आ, कैसे फेस किया था? मान लीजिए कहीं आपसे कोई चीज़ें हो रही हैं, गलत हो गया, तो आप अपने डीमोटिवेट वाले फेज को कैसे कवर अप किया था?
हाँ, पढ़ाई के दौरान तो हमेशा ये होता रहता है कि हर बार आपके पक्ष में नहीं रहेगा, तो उतार चढ़ाव होते रहते हैं।
जी।
तो मैं अक्सर जब भी वैसे मेरे रिजल्ट सही नहीं आते थे, यूपी पीसीएस में भी हुआ है, एक दो बार बिहार में भी हुआ, तो उस समय मेरे साथ मेरे दो मित्र सहयोगी थे और मेरा बड़ा भाई। तो मेरा बड़ा भाई सबसे ज़्यादा मुझे मोटिवेट करते थे और चीज़ों को लेकर वो हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड हमको दिलाते रहते। तो वो मेरा एक तरीके से मोटिवेशन पावर था मेरा बड़ा भाई, तो वो हमेशा हमको वही बताते थे, तो उनके अकॉर्डिंग। दूसरा चीज़ कि मेरे साथ विकास भैया मेरे रहते हैं, तो यहाँ पे क्राइम ब्रांच में पोस्टेड है, तो इनका सबसे ज़्यादा साथ था कि वो दुख के घड़ी में हमेशा मेरे साथ रहते थे।
जी।
और तीसरा जो मेरी गलतियाँ थी, तो मेरा एक दोस्त पुष्पराज है, तो उन्होंने बार बार उन गलतियों को सुधारा और उसके साथ ही साथ एक दोस्त शमशेर है, तो उनका भी हमेशा बैकबोन से सपोर्ट रहा। तो इन सारे दोस्तों के साथ ही था कि निगेटिविटी में भी पॉजिटिविटी आ जाती थी।
जी सर। सर तैयारी के दौरान टाइम मैनेज करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो टाइम मैनेज करने के लिए आप किस कैसे टाइम अपना फॉलो करते थे?
हाँ, टाइम मैनेजमेंट का ज़रूरी है क्योंकि सेल्फ डिसिप्लिन उसके लिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो मेरा ये रहता था कि रोज़ रात में सोते समय मैं टारगेट कर लेता था कि कल मेरे दिन को इतना ख़त्म कर देना है चीज़ों को, और सुबह मैं उठते उतने पे लग जाता था। वो मेरा अगर आठ घंटे में ख़त्म हो गया तो इन बाकी मैं टाइम फ्री रहता था। अगर वो चौदह घंटा भी चलता है तो मुझे उसको ख़त्म करके ही सोना है। तो मेरा मतलब डेली का टारगेट, वीकली टारगेट और इंडली मतलब जितना जो एग्जाम होना है, तो सबका टारगेट वाइज मेरा काम रहता था। तो इसी वजह से मैं कोई ये नहीं बनाया कि रोज़ मुझे चौदह घंटा पढ़ना है, पंद्रह घंटा पढ़ना है, बस मेरा रोज़ का टारगेट रहता था, उसको मुझे अचीव करना होता था। तो जब अचीव हो जाए तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आगे काम करता था।
जी सर। सर हम लास्ट में एक क्वेश्चन करेंगे कि आप जो हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, चाहे यूपीएससी की तैयारी होगा या फिर पीसीएस के फील्ड में आना चाहते हैं, तो उनके लिए आपका क्या मैसेज रहेगा, कैसे अपनी तैयारी को उनको स्टार्ट करना चाहिए?
हाँ, तैयारी के लिए जो भी आ रहे हैं उनके लिए तो सबसे ज़्यादा welcome है भाई। और सबसे बड़ी चीज़ कि आपके पास डायरेक्शन सही होना चाहिए। डायरेक्शन सबसे ज़्यादा इस एग्ज़ाम के लिए मायने करता है कि आपको क्या पढ़ना है। तो ये चीज़ें पता अगर आपके पास हो जाती है तो आपके जो भी मार्गदर्शक रहे हों, आपके सीनियर रहे हों, आपके टीचर रहे हों, अदरवाइज कहीं भी आप क्लास ले रहे हो तो वहाँ से आप डायरेक्शन ले लो। उसके बाद अपनी Strategy बनाओ कि मेरा एक साल का एग्ज़ाम है, दो साल का एग्ज़ाम है, कब देना है मुझे, इतने दिन में मुझे ये चीज़ें कवर कर लेना है। उसके साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, तो मतलब मोस्टली दस साल के, ज़्यादा पीछे का भी मैं प्रीफर नहीं करूँगा, तो दस साल का उससे आपको क्या पता चल जाता है, ट्रेंड पता चल जाता है कि अभी हमको क्या पढ़ना है। और इन तीजों तीन चीज़ों को साथ में रखकर और जो सेल्फ डिसिप्लिन की मैं बात किया कि रोज़ अपने आप को टारगेट दो, आगे बढ़ो बस, तो वो अगर करते हैं तो होपफुली रिजल्ट पॉजिटिव रहेगा।
जी सर, आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी हमारे व्यूअर्स को, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं कि आपका जो अभी पीसीएस का आपने यहाँ पर interview दिया है इलाहाबाद में, तो आपका उसमें भी सिलेक्शन हो और हम फिर से एक बार आपके साथ ज़रूर मिले सर।
धन्यवाद भाई, हम भी चाहेंगे कि दोबारा मुलाकात हो फिर बात करें। धन्यवाद।
तो दोस्तों आई होप आप लोग को जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। आप लोग का लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।